नमस्कार, मैं Dazy Roy आपको अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं एक रिक्वेस्टेड वीडियो बना रही हूँ जो मेरी एक बांग्लादेश की सब्सक्राइबर फ्रेंड हैं जो खान साहब, वो मुझे इस request की थी कि गंजेपन की शिकायत का एक ऐसा वीडियो बनाइए जो मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा करे, क्योंकि मैं बहुत सारा चीज़ को अपना चुकी हूँ और फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो खान साहब, आपके लिए ये वीडियो है, तो चलिए आपको इस वीडियो को बहुत अच्छे से देखना और वो चीज़ आप ज़रूर करना जिससे कि आपको फ़ायदा हो। और पूरे यूट्यूब में आपको कहीं भी ये वीडियो नहीं मिलेगा, आप चेक करके देखिए। तो ये है आप विरनी जो छाता लगाता है, जो काटता है तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो वो विरनी जब विरनी हट जाए तो वो इस तरह का छाता रहता है, उस छत्ते को निकाल लीजिए। और जब विरनी हट जाए तभी करना, नहीं तो काट लेगा। <laughs> तो इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ। और ये मैं मेरे पास था तो मैं इसे बना करके आप लोगों को बता रही हूँ। और ये मेरा आजमाया हुआ है, इसलिए मैं और पूरे दावे के साथ बोल रही हूँ कि अगर आप ये करेंगे तो आपके बाल सच में गंजेपन की शिकायत, जो बाल गिरने लगा है, जो बाल एकदम गंजा हो चुका है, वो सारे ठीक करेंगे। तो इसमें मैं गुड़हल का पत्ता, जो कि गुड़हल का पत्ता जैसे गुड़हल का फूल जितना फ़ायदा करता है, उससे ज़्यादा गुड़हल का पत्ता फ़ायदा करता है। तो मैं दोनों चीज़ को डाल रही हूँ। और यहाँ पे मैं तेल बनाने के लिए वही डबल वायरल बॉयलर की मदद ले रही हूँ और नारियल का कोकोनट ऑयल ले रही हूँ। और इसे इस तरीके से जितना आपको बनाना है मैं आपको बना करके दिखा रही हूँ, इसलिए मेरे पास और पहले ऑलरेडी पहले से है तो मैं आपको दिखा रही हूँ। और इस जब तेल आप इस तरह से बना लेंगे तो उसमें ये डाल देंगे, तो उसमें आप छोटे-छोटे टुकड़ों कर टुकड़ा करके इस पत्ते को पहले डालिए। और जब वो पत्ता हल्का सा तेल गर्म हो जाए और उसका जो रस है उस तेल में चला जाए तो उसके बाद से गुड़हल के फूल को भी डाल दीजिए। और जब वो उबलने लगेगा तो आप पूरा अच्छे से इसे निकाल लीजिए और ठंडा होने के बाद इसे छन्नी से छान के लगाइए अपने बालों में। फ्रेंड, ये इतना इफ़ेक्टिव रेमेडी है कि अगर आप इस तरीके से लगाएंगे तो आपके बाल सच में, मैं आपको दावे के साथ कहती हूँ कि सच में ये आपका बाल में जो, जो गंजेपन की शिकायत होती है वो बिल्कुल ठीक कर देगा। ये एक बहुत ही अच्छा वीडियो है और वीडियो मतलब रेमेडी है जो कि आपके बाल के गंजेपन को बिल्कुल दूर करेगा। और अगर आप लोगों को प्लीज़ ये अच्छा लगे तो दूसरों के साथ शेयर करना, जिससे कि दूसरों को भी फ़ायदा हो। तो खान साहब आपके लिए ये है, तो आप इसे ज़रूर करना और अपने प्रॉब्लम को दूर करना।
जब इस तरह से आप उबलने लगेगा, जब ये पानी नीचे से उबलने लगेगा तो इस तरह के जितना भी इसका अच्छे गुण हैं वो ऑयल में चला जाएगा। और उसके बाद से इसे रेस्ट करने दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए तभी छन्नी से छानना है, क्योंकि जब गर्म रहता है ऑयल तो उसका जो भी अच्छे गुण होते हैं वो धीरे धीरे ऑयल में जाते रहता है। तो इस बिरनी के छत्ते को, और मैं इस बिरनी के छत्ते के बारे में एक और बात बता देती हूँ जिससे कि आप लोगों को आसानी हो जाए। जब ये बिरनी का छत्ता, जब बिरनी भागती है तो उस समय आप निकालते हैं तो उसमें हल्का सा रस रहता है, वही रस आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है, करता है आपके बालों में। जब वो एकदम ड्राई हो जाता है उस समय नहीं फ़ायदा करता है, लेकिन जब उसमें हल्का सा रस रहता है उस समय आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बन चुका है ये इस तरीके से। जब ये पूरा ठंडा हो गया था मैं उसके बाद से छन्नी से छानने के लिए आई हूँ। और इस तरीके से आप छन्नी से छान लीजिए। और जैसे आप ऑयल लगाते हैं वीक में दो बार इसे अपने बालों में लगाइए और बाल में रात में ओवरनाइट लगाइए और रात भर उसे रहने दीजिए। सुबह में आप कोई भी शैम्पू या नॉर्मल जो मैं शैम्पू बताती हूँ उस तरीके के शैम्पू से आप अपने बालों को धोइए। इतना अच्छा ये रेमेडी है, आपके बाल सच में आपके बाल फ़ायदा करेगा। तो प्लीज़ इसे शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना प्लीज़। और मिलते हैं। अगर आप लोगों को ब्लॉग वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि मैं अभी ब्लॉग बना रही हूँ, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, thanks for watching.